Good morning everyone, welcome back my YouTube channel. कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैंने कर दी अपनी वीडियो की शुरुआत नए दिन के साथ। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना और मेरे चैनल पर पहली बार आए हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए ये है मॉर्निंग का टाइम और मैं बना रही हूँ अपने बच्चों के लिए आलू मटर की सब्ज़ी। और ये मटर जो है मैंने स्टॉक कर रखी थी, तो देखिए बहुत सारी मटर है, लेकिन ना बर्फ़ से ये बहुत टाइट हो गई है और मुझे इस तरह से ये कवर करके रखनी होती है। तो ये मैंने डबल पॉलीथीन ली है। पॉलीथीन में ना मटर बहुत ही अच्छी तरह से रखी रहती है और देखिए ये विंटर तक बहुत अच्छी तरह तक चल जाएगी। तो बहुत सारी अभी रह गई है और ये देखिए मैंने कढ़ाई गैस पे रख दी है। अब मैं बनाने वाली हूँ सब्ज़ी। सब्ज़ी मैंने पहले ही कट कर ली थी, तो मैं कभी रात को सब्ज़ी काट कर नहीं रखती हूँ। हमेशा मैं मॉर्निंग में सुबह जल्दी जग कर ही सब्ज़ी काटती हूँ, चाहे मुझे कोई भी सब्ज़ी बनानी हो। तो मेरा यही रूटीन रहता है। जैसे रात को हम सब्ज़ी काट के फ्रिज में रख देते हैं तो फिर वो उसे मॉर्निंग में बनाते हैं ना, तो वो इतनी चिल्ड हो जाती है, इतनी अच्छी तरह से सब्ज़ी वो गलती नहीं है। तो मेरा यही रूटीन रहता है, सुबह जल्दी जग जाओ, सब्ज़ी अच्छी तरह से काट के और बना लो। मेरा यही रहता है, सुबह ही मैं सब्ज़ी काटती हूँ और सुबह ही बनाती हूँ। तो देखिए मैंने एक टमाटर लिया है, तीन चार हरी मिर्च लेती हूँ और हमारे यहाँ नॉर्मल बेसिक मसाले जो होते हैं उनसे ही सब्ज़ी बनती है। और हमारे यहाँ जैसे गरम मसाले का कम इस्तेमाल करते हैं, कोई जैसे स्पेशल सब्ज़ी बनाते हैं उसके लिए हम गरम मसाले का इस्तेमाल करते हैं, वरना हमारी सब्ज़ी में नॉर्मल नमक मिर्च वगैरह यही बेसिक मसाले जो होते हैं वही पड़ते हैं। तो देखिए मैंने कढ़ाई गैस पर रख दी है और मैंने इसमें सरसों का ऑयल ऐड कर दिया है और देखिए ऑयल मेरा गर्म हो चुका है। अब मैं बनाने वाली हूँ आलू गोभी की सब्ज़ी, मटर डाल के बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए आज मैं बहुत सारी सब्ज़ी लेकर आई थी, गोभी भी लेकर आई थी, आलू भी लेकर आई थी और सारी सब्ज़ियाँ इतनी महँगी हो गई हैं, बहुत ज़्यादा सब्ज़ी महँगी हो गई हैं। और गोभी आलू वैसे बहुत ही अच्छे लगते हैं, सर्दियों में नहीं अच्छे लगते हैं। अब ये जैसे स्टार्टिंग हुई है गोभी की तो बहुत ही अच्छा गोभी लगता है। तो देखिए बच्चे भी कह रहे थे मम्मी गोभी आलू की सब्ज़ी बना लेना, और ये सब्ज़ी बच्चों को भी बेहद पसंद आती है। तो सबसे पहले मैंने ऑयल में टमाटर ऐड किया है। टमाटर डालने के बाद मैंने इसमें बेसिक मसाले डाल दिए हैं, नमक मिर्च हल्दी, तीन ही मसाले हमारे घर में खाते हैं। और जैसे गरम मसाले का ना बहुत ही कम इस्तेमाल करते हैं, गरम मसाले हमारे यहाँ कोई स्पेशल सब्ज़ी बनती है उसके लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह से हमारे घर में नॉर्मल ही सब्ज़ी ज़्यादा खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है, सारी सब्ज़ी काट दी थी, फिर एक आलू भी साबुत उसमें रह गया है और फिर मैंने उसे काट कर सब्ज़ी में डाल दिया है। तो देखिए मैंने धोने के बाद इसमें सारी सब्ज़ी डाल दी हैं, क्योंकि इस टाइम का जो गोभी होता है उसे दो तीन बार धोना होता है। गर्म पानी से भी मैंने ये गोभी धोया था क्योंकि उसमें कीड़े निकलने का डर रहता है। वैसे उसमें कीड़े नहीं थे, बहुत ही साफ़ गोभी था, फिर भी मैंने उसे दो तीन बार अच्छी तरह से धोया है। और फिर मैंने इसमें आधा कटोरी पानी ऐड कर दिया है और मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। नीचे मसाले होते हैं उसे अच्छी तरह से देखिए इस तरह से मिक्स करना है और गैस को स्लो कर देना है और बहुत ही अच्छी तरह से ये सब्ज़ी हमारी बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए जो हल्दी मुझे कम लग रही थी, अभी इसमें जो मसाले आपको डालने होंगे कच्ची सब्ज़ी में ही मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं। अगर आप जैसे सब्ज़ी बन जाती है उसके ऊपर मसाले डालते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो मैं हमेशा कच्ची सब्ज़ी में ही सारे मसाले ऐड कर देती हूँ। इधर मेरी सब्ज़ी बन जाएगी और जो बर्तन होते हैं मैं साथ ही साथ साफ़ कर देती हूँ। बर्तन को साथ ही साथ साफ़ कर दो तो हमारी किचन इतनी फैली हुई नहीं लगती है। वैसे हम कोई भी काम करते हैं ना, किचन बहुत ही ज़्यादा फैल जाती है। और ये देखिए मेरी स्लीपर स्टैंड भी रखा हुआ है तो बहुत ही स्टैंड से भरा भरा सा लगता है। जब किचन छोटी होती है सामान एडजस्ट करना ना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, तो मैंने इसलिए ये स्लीपर ही स्टैंड लगा रखा है। साइड में भी लगा सकते हैं, लेकिन फिर ना खड़े होने के लिए जैसे किचन में हम कोई भी काम खड़े होकर करते हैं तो जगह नहीं रहेगी, इसलिए मैंने ये साइड में स्टैंड नहीं लगवाया है, मैंने स्लीपर ही रख रखा है। और देखिए जो ये चाय का फ्राई पैन होता है, जलने के बाद इसे साफ़ करने के लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक बता रही हूँ। तो इसमें आप पानी भर के रख दीजिए, फिर इसे क्लीन कीजिए। तो ये स्टील वाला जो स्क्रब होता है इससे बहुत आसानी से ये साफ़ हो जाता है। अगर आप इसे डायरेक्ट साफ़ करते हैं ना तो साफ़ नहीं होता है। तो इस तरह से मैं देखिए चाय का जो फ्राई पैन होता है इस तरह से ही साफ़ करती हूँ। बहुत जल्दी झटपट हमारे बर्तन साफ़ हो जाते हैं। हाउस वाइफ के लिए बहुत ही चैलेंज होते हैं जो काम करते हैं, तो काम करते करते इतने परफेक्ट हो जाते हैं। हर काम हम माइंड लगा कर ही करते हैं, सारे काम बहुत अच्छी तरह से कर लेते हैं। और देखिए पाँच मिनट में ही ये मेरा अच्छी तरह क्लीन हो गया है, सारे बर्तन क्लीन हो गए। यहाँ मेरे बच्चे खेल रहे थे। फिर मैं रायता बनाने के लिए आ गई हूँ, क्योंकि आलू गोभी की सब्ज़ी के साथ रायता बहुत ही अच्छा लगता है। और देखिए फिर मैंने ये रायता बनाया है। रायता हमारे यहाँ इस तरह से ही खाते हैं, अच्छी तरह से तड़का जब लगता है ना बहुत ही टेस्टी लगता है। यहाँ मेरे रायते में तड़का लग गया है और सब्ज़ी मेरी बन के रेडी हो गई है। गर्मा गर्म मेरी सब्ज़ी रेडी हो गई है, दूध भी मेरा गर्म हो गया है, रायता भी मेरा बन के रेडी हो गया है। फिर उसके बाद मैं बच्चों के लिए लंच पैक कर दूँगी, बच्चे स्कूल चले जाएंगे। और हमारे घर के जस्ट सामने भागवत हो रही है और हमारे तो ये बताइए आपको ये भजन कैसा लगा? ये भजन हमारे सेक्टर में रहने वाली एक लेडीज़ ने गाया था, बहुत ही अच्छा भजन गाया था कान्हा जी का। और ना आज भागवत का लास्ट दिन था और ये जो भजन उन्होंने व्यास जी के लिए गाया था, व्यास जी आज यहाँ से जाने वाले हैं, सात दिन उन्होंने भागवत की है और उनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी। व्यास जी जो भागवत करने आए थे तो संगीत में ये जो भागवत हुई थी संगीत द्वारा ही सुनाई गई थी। बहुत ही अच्छी भागवत इन्होंने कही थी। और जब लास्ट दिन होता है तो आज व्यास जी की आँखों में भी आँसू थे, क्योंकि वो आज के दिन चले जाएँगे, शाम को यहाँ से चले जाएँगे। तो देखिए यहाँ भागवत ख़त्म हो गई है। ख़त्म होने के बाद में फिर हम अपने घर आ गए थे और देख सकते हो मौसम बहुत ही अच्छा हो रहा है और रेगुलर बारिश आती है। जब भागवत स्टार्ट होती है ना, जब ही बारिश आना स्टार्ट हो जाती है तो भगवान जी ज़्यादा प्रसन्न हो रहे हैं इस बार। जब से भागवत स्टार्ट हुई है, जब से ही बारिश आना स्टार्ट हो गई है। और मैं यहाँ अपने हस्बैंड से बातें कर रही थी और फिर देखिए दीपक लेकर हम चल दिए हैं पांडल में दीपक लगाने के लिए, क्योंकि हमने की थी कलश यात्रा और इतने दिन ही आपको दीपक लगाना होता है जितने दिन की भागवत रखी जाती है। तो भागवत जो होती है या तो पाँच दिन की होती है या सात दिन की होती है। तो यहाँ सात दिन की भागवत थी, हमने यहाँ दीपक लगा दिया है। आप देख सकते हो बहुत ही बड़ा पांडल था, लेकिन बरसात की वजह से ना लोग वह कम सुनने के लिए आते थे। और आप देख सकते हो कलश यात्रा जो हुई थी, बहुत सारे कलश यहाँ उठे थे। आज की वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी।